MUMBAI INDIANS छोड़ CHENNAI SUPER KINGS के लिए खेलेंगे ISHAN KISHAN। आखिर क्यों ISHAN KISHAN को CHENNAI SUPER KINGS के लिए खेलना पड़ सकता है, आइए सर आपको इस वीडियो में बताते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु नवानी और आप देख रहे हैं Sports Yaari। एक बात तो आपको साफ-साफ बता दें कि शायद MUMBAI INDIANS IPL 2025 के लिए ISHAN KISHAN को वापस रिटेन करे ही ना, क्योंकि सोर्सेस के हिसाब से तो यही सामने आ रहा है कि अगर आपके पास 4 इंडियन रिटेंशन का ऑप्शन होगा ना, तो वहां पे MUMBAI INDIANS पता है किस किस को रिटेन करेगी? ROHIT SHARMA को रिटेन करेगी, HARDIK PANDYA को रिटेन करेगी, सूर्यकुमार यादव को रिटेन करेगी और जसप्रीत बुमराह को रिटेन करेगी। अब इंडियन स्लॉट तो बचा नहीं, ऐसे में ISHAN KISHAN हो गए रिलीज। अब ISHAN KISHAN की जो IPL की सैलरी है वो MUMBAI INDIANS देती है, और MUMBAI INDIANS कितनी सैलरी देती है उन्हें? 15.25 करोड़ रुपए। अब इससे कम दाम में ISHAN KISHAN को वो वापस भी ला सकते हैं आरटीएम के थ्रू। आरटीएम यूज करके ऑक्शन के दौरान वो आरटीएम भी यूज कर सकते हैं और ISHAN KISHAN को वापस लेके आ सकते हैं, और वो भी कम दाम में। इसमें तो MUMBAI INDIANS का सीधा-सीधा फायदा पूरी तरह से हो सकता है। पर यह तो रही अलग बात कि ISHAN KISHAN MUMBAI INDIANS के लिए ही खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, क्या पैतरा होता है वहां पे। लेकिन ISHAN KISHAN के लिए एक बहुत बड़ा ऑप्शन खुल गया है और हो सकता है कि ISHAN KISHAN CHENNAI SUPER KINGS के लिए खेल जाएं। अब कैसे, ये भी आपको जरा तसल्ली से समझाएंगे कि पूरी तरह से कैसा ये मामला हो सकता है। अच्छा, ISHAN KISHAN की अगर IPL 2024 की परफॉर्मेंस बताए, अच्छी खासी परफॉर्मेंस रही है उनकी, लगातार ठीक ठाक रन किए उन्होंने, ऐसा नहीं कहेंगे बहुत ब्लॉकबस्टर परफॉर्मेंस थी, बट ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी। 14 मैचेस के अंदर 320 रन, एवरेज आपकी लगभग 22 की है और स्ट्राइक रेट 148.84 की है। तो ISHAN KISHAN की एक डिसेंट परफॉर्मेंस है। पर मैंने आपको कहा था कि ISHAN KISHAN MUMBAI INDIANS से CHENNAI SUPER KINGS जा सकते हैं। कैसे, यह भी आपको समझा देते हैं। भाई रिपोर्ट जो सामने आई है कि CHENNAI SUPER KINGS, क्या भाई एम एस धोनी आपके सीएसके के लिए एक और सीजन खेल जाएंगे या नहीं खेल जाएंगे, सवाल तो सबसे बड़ा यही है। अब ऋषभ पंत के लिए रिपोर्ट्स तो आ रही है कि शायद CHENNAI SUPER KINGS ऋषभ पंत के लिए जाए, पर दिल्ली कैपिटल्स ऋषभ पंत को रिलीज ही क्यों करेगी? ऋषभ पंत का गेम वहां पे आएगा ही कैसे? अब विकेट कीपर बैटर उनको चाहिए चाहिए। अगर एम एस धोनी अगले साल IPL नहीं खेलने वाले तो CHENNAI SUPER KINGS को एक विकेट कीपर बैटर चाहिए। अब वो विकेट कीपर बैटर क्या ऑप्शन हो सकता है कि ISHAN KISHAN बहुत अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं सीएसके के लिए, क्योंकि विकेट कीपर वो है और साथ ही में टॉप ऑर्डर के बैटर है, तो सीएसके को बहुत हेल्प हो सकती है। लेकिन एक और बहुत बड़ा कनेक्शन क्या बनता है ये भी जरा आपको समझा देते हैं। एम एस धोनी कहां से है? रांची बिहार से, अब जो झारखंड हो चुका है। ISHAN KISHAN कहां से है? पटना बिहार से, और दोनों विकेट कीपर बैटर है, ये कनेक्शन बिल्कुल बनता है। और ISHAN KISHAN top order batter है, यहां पे CHENNAI SUPER KINGS को एक और फायदा, ISHAN KISHAN के लिए बिल्कुल जा सकती है CHENNAI SUPER KINGS, क्योंकि ऋषभ पंत को लेकर रिपोर्ट जरूर आ रही है, पर दिल्ली कैपिटल्स उन्हें रिलीज करेगी, ये इतना आसान मामला नहीं होने वाला है। यहां पे यही हो सकता है क्योंकि MUMBAI INDIANS तो ISHAN KISHAN को शायद रिटेन ना करे। ये बहुत मुश्किल है कि वहां पे ISHAN KISHAN को MUMBAI INDIANS वापस रख ले, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी चार इंडियन ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रिटेन हो सकते हैं, जिसमें ISHAN KISHAN का नाम शुमार नहीं है। तो ऐसे में ISHAN KISHAN के लिए CHENNAI SUPER KINGS का ऑप्शन सबसे बड़ा अवेलेबल है, जो उनके लिए सबसे ज्यादा बढ़िया हो सकता है कि वो सीएसके जा सकते हैं, क्योंकि अगर धोनी अगले साल IPL नहीं खेलते तो ISHAN KISHAN की जगह पूरी तरह से वहां पे बन जाएगी। और जो मैंने आपको ये कनेक्शन बताया ना कि ये बिहार का कनेक्शन है ना, तो वहां पे ये पूरी तरह से आपका सेटल बैठ सकता है। तो देखते हैं कि ISHAN KISHAN क्या सच में CHENNAI SUPER KINGS के लिए खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। लेकिन एक बात तो सच है कि MUMBAI INDIANS शायद ISHAN KISHAN को रिटेन ना करे और ISHAN KISHAN as a wicket keeper batter CHENNAI SUPER KINGS के लिए बेस्ट ऑप्शन बन सकते हैं अगर ऋषभ पंत नहीं आते हैं CHENNAI SUPER KINGS में तो। तो आप भी अपनी राय जरूर दीजिएगा कि क्या ISHAN KISHAN CHENNAI SUPER KINGS के लिए खेल सकते हैं या नहीं। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।